खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
दुनिया भर में कोरोना पैर पसार चुका है। कोरोना की वजह से मरने वालों की संख्या में लगातार इजाफा हो रहा है, जिससे दुनिया भर में दहशत का माहौल बन गया है। ऐसे में भारत के कई राज्यों को लॉकडाउन कर दिया गया है। साथ ही लोगों को घर में रहने के लिए कहा गया है, जिसमें लोगों का आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। लोगों का व्यापार और रोजगार ठप पड़ चुका है। वहीं राजधानी दिल्ली के सभी बॉर्डर सील कर दिए गए हैं। ऐसे में पीएम मोदी ने ट्वीट कर कहा है कि लॉकडाउन को गंभीरता से लें। दुनिया में अभी तक ये जानलेवा वायरस 11,000 से ज्यादा लोगों की जान ले चुका है। तीन लाख से ज्यादा लोग इसकी चपेट में आ चुके हैं। सिर्फ चीन और इटली में ही मरने वालों का आंकड़ा सात हजार के पार पहुंच चुका है। कई देशों की सरकारों ने एहतियातन लॉकडाउन का ऐलान कर दिया है। भारत में भी राजधानी दिल्ली सहित कई राज्यों की सरकारों ने बीते रविवार लॉकडाउन का ऐलान किया।
इसीलिए आज हम सब लोगों ने मिलके ये तय किया है, आप सबकी सेहत के लिए, हम सबके, हमारी दिल्ली के लिए, देश के लिए ये तय किया गया है कि आ, कल सुबह छः बजे से दिल्ली के अंदर लॉकडाउन किया जाए और ये 31 मार्च की रात को 12 बजे तक लॉकडाउन जारी रहेगा।
जो जनता कर्फ्यू आज लागू हुआ स्वेच्छा से पूरे देश में, अब हम पूरे राज्य में कर्फ्यू केवल आवश्यक सेवाओं के लिए खुला रहेगा, बाकी हम पूरे राज्य में अब ये लागू रहेगा 31 मार्च तक।
कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण से आम लोगों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार द्वारा तत्काल प्रभाव से फिलहाल 31 मार्च 2020 तक के लिए सभी जिला मुख्यालयों, सभी अनुमंडल मुख्यालयों, सभी प्रखंड मुख्यालयों एवं सभी नगर निकायों में के लॉकडाउन का निर्णय लिया गया है।
कोरोना वायरस ने किस तरह पूरी दुनिया में कोहराम मचा रखा है, इसकी दहशत का अंदाजा इस कदर लगाया जा सकता है कि एक प्लेन में पैसेंजर की छींक आ गई और हुआ ये कि उसका पायलट कॉकपिट में इमरजेंसी गेट यानी खिड़की से बाहर कूद गया। दरअसल ये घटना एयर एशिया इंडिया की पुणे दिल्ली फ्लाइट 15732 की है, जहां शुक्रवार को प्लेन के अंदर तब अफरा-तफरी मच गई जब पता चला कि फ्लाइट में कोरोना वायरस का एक संदिग्ध मरीज यात्री सफर कर रहा है, क्योंकि एक यात्री को छींक आ गई और उसने छींक दिया। इसकी खबर मिलते ही प्लेन की लैंडिंग हुई। पायलट इन कमांड ने कॉकपिट के इमरजेंसी एग्जिट से छलांग लगा दी। आमतौर पर पायलट प्लेन के सामने वाले गेट का ही उपयोग करते हैं, लेकिन जब उसे पता चला कि पहले ही पंक्ति में बैठे यात्री ने छींका है तो वह घबरा गया और छलांग लगा दी, जिसके बाद सभी यात्रियों में अफरा तफरी मच गई। हालांकि सभी यात्रियों को पिछले दरवाजे से सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। जिस यात्री को छींक आई थी उसे आगे वाले गेट से बाहर निकाला गया। बाहर निकालने के बाद सभी यात्रियों की जांच की गई और सभी को टेस्ट में नेगेटिव पाया गया, जबकि सुरक्षा उपाय के रूप में लैंडिंग के बाद विमान को अलग खड़ा किया गया था। घटना के बाद एयर एशिया इंडिया के प्रवक्ता ने बताया कि विमान की पूरी तरह से एंटी इन्फेक्शन से गहरी सफाई की गई। हमारे चालक दल ऐसी घटनाओं के लिए अच्छी तरह से प्रशिक्षित हैं। इसके साथ ही उन्होंने इस विषम परिस्थिति में भी धैर्य से काम कर लिया, ये बहुत तारीफ की बात है। आपको बता दें, भारत में अभी तक राजस्थान, पंजाब, उत्तराखंड, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, तेलंगाना, केरल, जम्मू कश्मीर, झारखंड, पश्चिम बंगाल, हरियाणा, गुजरात, छत्तीसगढ़, ओडिशा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और नागालैंड में लॉकडाउन की घोषणा की गई है। इसमें से कई राज्यों में पूरे सूबे में लॉकडाउन की घोषणा की गई है। सरकारों ने इसको लेकर गाइडलाइंस भी बनाई है। सभी राज्यों में यह 31 मार्च तक प्रभावी रहेगा।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।